Your end का क्या मतलब होता है ये आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। Your end का दो तरीके से इस्तेमाल किया जा सकता है। एक तो Your end का मतलब होता है आपका अंत, लेकिन आमतौर पर इसका इस तरीके से इस्तेमाल नहीं किया जाता है। एंड का मतलब किनारा भी होता है या तरफ भी होता है। तो Your end का मतलब ये भी हो सकता है कि आपकी तरफ से या आपकी तरफ, यानी कि मान लीजिए आपके तरफ से कुछ करना है या आपकी तरफ से कुछ होना है तो उसको आप Your end कह सकते हैं, यानी कि आपकी तरफ से या आपकी तरफ। यानी कि जैसे अगर आप ये कहना चाहें कि ये जो गलती है वो आपकी तरफ से है, तो आप कहेंगे this mistake is at your end, यानी कि ये जो मिस्टेक है ये आपकी तरफ है, आपके पाले में है। तो इस तरीके से Your end का इस्तेमाल किया जा सकता है। अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।